हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज हम आपके लिए एक बहुत ही शानदार क्लास लेकर आए हैं डियर स्टूडेंट्स। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि एक से एक हजार तक की जितनी भी संख्याएं हैं, अगर आप उनका वर्ग निकालना चाहते हैं, अगर आप उनका स्क्वायर निकालना चाहते हैं, तो कैसे बिना PEN PAPER उठाए चुटकियों में एक से एक हजार तक की सभी संख्याओं का वर्ग निकाला जा सकता है। ये टॉपिक जो है, ये क्लास जो है वो सभी के लिए कंपलसरी है, तो आज की क्लास बहुत शानदार होने वाली है। चलिए शुरू करते हैं। तो हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे और इतना इजी ना कि पांच साल का बच्चा भी सीख सकता है और पचास साल के लोग भी इसको देख सकते हैं आज के क्लास को, इतना शानदार होने वाला है। तो चलिए, अगर हम बात करें स्टेप वन की कि सर पहले स्टेप में क्या बताने वाले हैं, तो स्टेप वन में हम आपको बताएंगे, देखिए हमारा टारगेट क्या है, find the square one to one thousand, मतलब एक से एक हजार की जितनी भी संख्या है, इससे इसके बीच में जितनी भी संख्याएं हैं, सबका वर्ग आप बिना PEN PAPER उठाए चुटकियों में निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए स्टेप वन में हमने लिखा कि जिसके अंत में, जिस संख्या के अंत में क्या हो, पांच हो, मतलब वैसी संख्या जिसके अंत में पांच हो और उनका क्या निकालना है डियर, उनका वर्ग निकालना है। जैसे एग्जाम्पल की बात करें, अगर हम लिख दे पंद्रह का स्क्वायर, क्योंकि पांच होना चाहिए अंत में, अगर हम लिख दे पच्चीस का स्क्वायर, अगर हम लिख दे पैंतीस का स्क्वायर, अगर हम लिख दे पैंतालीस का स्क्वायर और अगर हम लिख दे पचपन का स्क्वायर, तो ऐसे प्रश्नों में PEN PAPER की कोई आवश्यकता नहीं। हाँ, अब उत्तर लिखने के लिए थोड़ा सा तो पेन उठाएंगे ही उठाएंगे। तो आइए, अगर ऐसी संख्याएं आ जाए, ऐसे प्रश्न आ जाए, क्योंकि देखिए ये एक बेस है, ये एक रीढ़ है मैथमेटिक्स में, जोड़ घटाव गुना भाग वर्ग वर्गमूल घन घनमूल, ये सब तो सबको पता होना चाहिए डियर। तो देखिए ऐसी संख्याएं जिनके अंत में पांच हो, वो आपको एक से एक हजार के बीच सब सिखा देंगे, लेकिन क्लास को अंत तक वीडियो को अच्छे ढंग से देखना होगा, ठीक है। चलिए, तो देखिए यहाँ क्या दिख रहा है डियर, यहाँ दिख रहा है पांच। सब में क्या कॉमन है, कहेंगे सर सबके अंत में पांच है, क्योंकि आपने हेडिंग ही बनाया है स्टेप स्टेप वन में कि जिसके अंत में पांच हो वैसी संख्या का वर्ग कैसे निकालेंगे। तो मैं आपको एक शॉर्ट मेथड बताता हूं। क्या करिए ना, सब में पांच कॉमन दिख रहा है अंत में, तो पहले आप पांच का स्क्वायर होता है पच्चीस, तो आपने पच्चीस लिख डाला, पच्चीस लिख दिए। उसके बाद इसका तो काम तमाम हो गया, इसके अलावा पांच के अलावा आपके प्रश्न में एक है, तो एक को क्या करिए ना, एक के बाद गिनती में कौन सी संख्या आती है, गिनती में, बगल में नहीं। कहेंगे सर एक के बाद टेबल में दो आता है, गिनती में दो आता है, एक को उसकी अगली संख्या यानी दो से गुणा करिए, दो एक कम दो, क्या पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस होता है? बिल्कुल होता है। यहां भी देखिए, बस सीखने का समय दीजिए, बाकी सीख जाएंगे। पांच का स्क्वायर हमने पच्चीस लिखा, और आपको ये दो दो बच रहा है, दो के बाद गिनती में क्या आता है, बगल में नहीं गिनती में टेबल में तीन आता है, तो दो को तीन से गुना करिए, दो तिया छह, क्या पच्चीस का स्क्वायर छह सौ पच्चीस होता है? हंड्रेड परसेंट होता है। यहां देखिए पैंतीस का स्क्वायर, तो पहले पांच का स्क्वायर पच्चीस कर दिए और अब हमको तीन बचा, तीन के बाद टेबल में चार आता है, तो तीन को चार से गुना करिए, तीन चक बारह। अब देखिए ये चीज सीखने के बाद ना आपका गणित पता है एकदम मक्खन हो जाएगा। यहां देखिएगा ये पांच है तो पांच का स्क्वायर पच्चीस कर दिए हम सिंपल, और यहाँ चार है तो चार के बाद टेबल में बगल में से हमें कोई मतलब नहीं है, चार के बाद टेबल में वैसे भी पांच आता है और बगल में भी पांच है, खैर उससे कोई दिक्कत नहीं है। कहेंगे सर टेबल में चार के बाद पांच आता है तो टेबल चार को पांच से गुणा करिए, चार पचे बीस, आप पैंतालीस का स्क्वायर करिए, पैंतालीस गुणे पैंतालीस टू जीरो टू फाइव ही आएगा। यहाँ देखिए पांच का स्क्वायर पच्चीस और पांच के बाद इस पांच के बाद टेबल में छह आता है तो पांच को छह से गुणा करेंगे, छह पच्चीस तीस। अभी तो बस शुरुआत हुई है, अभी बहुत कुछ सीखना है। पहले आप इतना बताइए, इतनी सी बात आपके समझ में आ गया, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अगले टॉपिक में बात करें, मतलब इसी पर और, जैसे अभी पैंसठ तक चले हैं हम डियर, अभी पैंसठ से हमें और आगे बढ़ना है। मान लीजिए अगर हमें सिक्सटी फाइव, पैंसठ हो गया, पचपन था ना, ठीक तो है, पैंसठ का स्क्वायर करना है, सीखिए बस, ठीक है। सेवेंटी फाइव, पचहत्तर का स्क्वायर करना है, एटी फाइव का स्क्वायर करना हो, नाइन्टी फाइव का स्क्वायर करना हो, कुछ भी जरूरी नहीं कि दो अंक, इसके आगे भी जा सकते हैं आप। अगर एक सौ पाँच का स्क्वायर करना हो, अगर आपको एक सौ पंद्रह का स्क्वायर करना हो, इससे भी बड़ा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, नियम में कोई बदलाव नहीं होगा, सेम नियम कि भाई पांच का स्क्वायर पच्चीस होता है और यहां बच गया छह, छह के बाद पांच का स्क्वायर पच्चीस लिख दिया हमने, छह के बाद टेबल में सात होता है तो छह और सात को गुना करेंगे तो छह सते बयालीस हो गया। पांच का स्क्वायर, ये पांच का स्क्वायर पच्चीस होता है और ये टेबल में सात है, सात को अगली संख्या, बगल में क्या है उससे हमें कोई मतलब नहीं, सात को अगली संख्या, तो टेबल में सात के बाद क्या आता है, गिनती में सात, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ आता है, तो सात को आठ से गुना करेंगे, सत्ती अठी छप्पन। इस वीडियो को लाइक शेयर और अगर आप नए विद्यार्थी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, आपके लिए ही मैं कह रहा हूं। यहां देखिए पांच का स्क्वायर पच्चीस हमने लिख डाला और भाई आठ के बाद टेबल में नौ आता है तो आठ गुने नौ करेंगे, नौ अठी बहत्तर। आप करके देख लीजिए, आपके कैलकुलेटर से भी तेज हम कर रहे हैं। पांच का स्क्वायर पच्चीस आता है, पांच का स्क्वायर पच्चीस हुआ और ये नौ है, नौ के बाद टेबल में दस होता है तो नौ दहे के नब्बे हो जाएगा, ठीक है। पांच का स्क्वायर पच्चीस होता है और ये दस है, दस के बाद टेबल में ग्यारह होता है, ग्यारह दहे के एक सौ दस हो गया, ठीक है। पांच का स्क्वायर पच्चीस होगा पांच का स्क्वायर पच्चीस होगा और ये ग्यारह है, ग्यारह को अगली संख्या बारह से गुना करिए तो बारह गुणे ग्यारह होता है एक सौ बत्तीस, यानी वन थ्री टू, एक सौ बत्तीस पच्चीस। तो इस तरह से स्टेप वन कंप्लीट हुआ। कंप्लीट नहीं, आप चाहो तो एक सौ पच्चीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतालीस, एक सौ पचपन किसी का भी निकाल सकते हो। स्टेप वन में हमने लिखा था कि जब संख्या के अंत में पांच हो, ऐसे करें। अब स्टेप टू, ठीक है, देखिए हर चीज को हम धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं, ऐसा नहीं कि डायरेक्ट तीन अंक वाला सिखा दे, दो अंक वाला सिखा दे, बेसिक सिखाए ना, फिर क्या फायदा। तो आइए अब आप हमसे सीखिए स्टेप टू। और स्टेप टू में लिखिएगा कि जब अंत में क्या हो, स्टेप टू में लिखिएगा, इसमें मैं ज्यादा सवाल नहीं रखूंगा। स्टेप टू में रखिएगा कि संख्या के अंत में, संख्या के अंत में क्या हो, जीरो हो। अब एक जीरो दो जीरो उससे कोई मतलब नहीं है, बस जीरो हो, दस भी जीरो रहेगा तो चलेगा। संख्या के अंत में जीरो हो, जैसे मान लीजिए कि दस का स्क्वायर करना हो, ठीक है, मान लीजिए बीस का स्क्वायर करना हो, मान लीजिए पचास का स्क्वायर करना हो, मान लीजिए सत्तर का स्क्वायर करना हो, ठीक है, मान लीजिए, ठीक है, अगर सौ का स्क्वायर करना हो। कहिए सर ये सब तो हमें पता है, बिल्कुल आपको पता होगा। एक सौ बीस का स्क्वायर करना हो, मान लीजिए दो सौ दस का स्क्वायर का, या इक्कीस सौ का स्क्वायर करना हो, मतलब कोई दिक्कत नहीं, एक जीरो हो, दो जीरो हो, चार जीरो हो, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। अब देखिए करना क्या है ऐसे कंडीशन में। इस बार आपको सब में क्या दिख रहा है कॉमन, कहेंगे सर सबके अंत में जीरो है, एक दो जो भी है, लेकिन सबके अंत में जीरो है। तो आप जीरो वाले को भूल जाइए, पहले बताइए एक का स्क्वायर क्या होगा। एक का स्क्वायर एक ही होगा, वन का स्क्वायर वन होता है। और यहाँ एक जीरो है तो एक का डबल करिए, जैसे गोलगप्पा नहीं खाते, एक का दो, एक का दो, एक का दो, तो एक इधर एक जीरो है तो एक का डबल दो होता है, यानी दस का स्क्वायर सौ। दो का पहले इसका स्क्वायर करिए, देखिए इधर वाले का जीरो से अब कोई ज्यादा मतलब नहीं है, इसका स्क्वायर दो का स्क्वायर चार और एक जीरो है तो डबल जीरो लगाइए। पांच का स्क्वायर पच्चीस, पांच का स्क्वायर क्या होगा भाई, कहेंगे सर पांच का स्क्वायर पच्चीस होगा, ठीक है, और इधर एक जीरो है तो इधर डबल जीरो लगा दीजिए। सात का स्क्वायर उनचास है, बिल्कुल दिख रहा है सात का उनचास, और एक जीरो है तो इधर डबल जीरो। अब देखिए, अब आप इसको ए दस भी मान सकते हैं, एक पर दो को जीरो भी मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मान लीजिए एक ही मान लिए तो एक इसको सिर्फ एक माने, एक का स्क्वायर एक हो गया, और इधर डबल जीरो है ना एक के अलावा, तो दो का दुगना उधर चार जीरो होना चाहिए, एक दो तीन चार जीरो। कैसे किया हमने? अगर आप इसको एक ना मान के दस मानते तो दस का स्क्वायर सौ और एक जीरो है तो डबल जीरो, मतलब हर कंडीशन में आंसर वही होगा। अगर आप इसको एक मानते हैं, दस ना मानते हैं, तो एक का स्क्वायर एक, और इधर दो जीरो है तो दो का डबल, जस्ट डबल, ठीक है, एक सौ बीस तो बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, और एक जीरो है तो डबल जीरो, इक्कीस का स्क्वायर, बीस का स्क्वायर चार सौ इक्कीस का स्क्वायर होता है चार सौ इकतालीस, और इधर दो जीरो तो उधर दो का डबल, जीरो। इस तरीके से आप बना सकते हैं। एक दो सवाल और हम करना चाहेंगे ताकि आपके डाउट्स क्लियर हो जाए, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि अगर रहे 150 का स्क्वायर, ठीक है, मान लीजिए अगर रहे, ठीक है, 3000 का स्क्वायर, कुछ भी अगर मान लीजिए रहे कि भाई बारह सौ का स्क्वायर, अगर मान लीजिए कि अगर सवाल रहे 500 का स्क्वायर, मतलब कोई भी ऐसी संख्या जिसके अंत में जीरो हो और अगर आपको फटाफट फटाफट स्क्वायर करना हो, कुछ नहीं है डियर कि भाई 15 का स्क्वायर होता है 225, बच्चा बच्चा जानता है, एक का डबल, एक का डबल होगा, एक जीरो का तीन का स्क्वायर होता है नौ, लेकिन यहाँ तीन जीरो है तो तीन का डबल उधर छह जीरो होना चाहिए, एक दो तीन चार पाँच छः। देखिए बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस और इधर दो जीरो है तो दो का डबल क्या होगा, चार होगा। पांच का स्क्वायर होगा पच्चीस और दो का डबल एक दो तीन चार। तो इस तरह से ये दूसरा स्टेप भी कंप्लीट हुआ। उम्मीद है कि यहां तक आपको कोई हिचकिचाहट नहीं आया होगा, आपने अभी तक स्क्वायर यानी वर्ग का बेसिक सीखा होगा। अब हेडिंग बनाइए आप लोग स्टेप तीन। स्टेप तीन में लिखिएगा, ठीक है ना, स्टेप तीन में लिखिएगा, ठीक है, कि दो अंक वाली, दो अंक वाली कोई भी संख्या, दो अंक वाली कोई भी संख्या का आप वर्ग निकाल सकते हैं, कोई भी, चाहे वो सम हो, विषम हो, भाज्य हो, अभाज्य हो, इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो दो अंक वाली कोई भी संख्या का अगर वर्ग निकालना है तो देखिए कैसे निकालेंगे। इतनी सी बात समझ में आ गया, हेडिंग बना लिया आपने स्टेप तीन में कि दो अंक वाली अगर कोई भी ऐसी संख्या जिसका हमें वर्ग निकालना हो बिल्कुल निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टेप तीन हो गया। अब जैसे दो अंक वाली कोई भी संख्या, तो इसमें कोई भी ले सकते हैं हम लोग। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ लिख डाला, यहाँ हमने लिख डाला ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर, यह है ना दो अंक की। अब अब कोई कुछ भी लिख सकते हैं, ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर, मान लीजिए कोई अगर आप लिख दिए थर्टी फोर का स्क्वायर, ठीक है, मान लीजिए हमने लिख दिया फिफ्टी, फिफ्टी सिक्स का स्क्वायर, ठीक है, मान लीजिए हमने लिख दिया सेवेंटी थ्री का स्क्वायर, मान लीजिए और भी एक एक कर करके करते हैं, पहले इतना सीख लीजिए आप। देखिए करना क्या, मैं इधर एक सवाल इधर लिख के अच्छे से सिखाता हूँ आप। जैसे मान लीजिए डियर आपको ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर करना है, बहुत ही आसान है। ऐसे तो कुछ लोग ऐसे करेंगे तेईस गुणे तेईस, या कुछ लोग एक से तीस तक का वर्ग याद रखते हैं, वो तो अपनी अपनी मानसिकता है, अपनी अपनी सोच है। लेकिन हम चाहते हैं कि याद व्याद का चक्कर छोड़िए, वो तो रह गया तो रह गया, कॉन्सेप्ट एक बार सीख लीजिए ताकि एग्जामिनेशन हॉल में बैठे और किसी प्रश्न के बीच में अगर वर्ग निकालना हो तो क्या करेंगे, फंस जाएंगे, फिर समय ज्यादा लगेगा। समय की बचत करने के लिए देखो मैं आपको जो कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ ध्यान से, कहते हैं ना निगाहों को गड़ा कर, निगाहों को गड़ा कर देखिए, बिल्कुल उत्तर होगा। पहले क्या करिए ना, एक चीज याद रखिएगा और वो चीज ये है, one step one time.
One time one digit, one time one digit, इसका मतलब है कि एक बार में आप एक ही अंक ले सकते हैं, दो अंक नहीं ले सकते। तो वन टाइम वन डिजिट, तो पहले शुरुआत, क्योंकि वर्ग निकालना है तो शुरुआत इधर से की जाएगी, नहीं शुरुआत इधर से की जाएगी। तो पहले आप इसका स्क्वायर निकालिए, तीन का स्क्वायर नौ। पहला स्टेप, पहले क्या करना है, जो अंत में संख्या है उसका वर्ग निकालिए। अगर चार का स्क्वायर सोलह हो जाता तो सोलह का छह लिखते, हाथ में एक रहता, याद रखिए इस चीज को। तो तीन का स्क्वायर नौ, इतनी तीन का स्क्वायर नौ, इसमें कोई पैचा वैचा का काम नहीं है। अब क्या करिए, इसको, इसको और इसको तीनों का आपस में गुना करिए। पहले इस तीन का स्क्वायर नौ किए, बात खत्म। अब तीनों को गुना, इसको, इसको और इसको, तीनों को आपस में गुना करिएगा। तो तीनों को गुना करिएगा तो दो तीया छः, छः दूनी बारह के दो, क्योंकि हमने बोल दिया वन टाइम वन डिजिट, एक बार में एक ही अंक ले सकते हैं। तो दो तीया छः, छः दूनी बारह, बारह के दो, हाथ में रह गया एक। देखिए पहले स्टेप में हमने इसका स्क्वायर किया, दूसरे स्टेप में हमने तीनों को आपस में गुना किया, तीसरे स्टेप में क्या करना है कि आपको इसका स्क्वायर करना है। दो का स्क्वायर चार, लेकिन हाथ में एक था क्योंकि बारह का दो लिखा गया था, हाथ में एक था, तो दो का स्क्वायर चार और हाथ में एक था तो चार और एक पाँच, यानी फाइव टू नाइन तेईस का स्क्वायर। अब उम्मीद है कि आप बना लीजिएगा, कोई भी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है कि किसी भी संख्या, दो अंक की कोई भी संख्या हो, इसको ऐसे ही करेंगे। जैसे देखिए थर्टी फोर का स्क्वायर, एक बार और मैं सिखा देता हूँ यहाँ पे थर्टी फोर का स्क्वायर। तो पहले आपको क्या दिख रहा है, पहले दिख रहा है चार, पहले इसको करना है ना, चार का स्क्वायर सोलह का छह ही लिखेंगे, सोलह का सोलह नहीं लिख सकते हम, वन टाइम वन डिजिट, एक बार में एक अंक यूज करेंगे। तो चार का स्क्वायर सोलह, सोलह का छह हाथ में रह गया एक डियर, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह का छह हाथ में रह गया एक, ठीक है ना। अब तीनों को गुना, तीन चक बारह, three into four into two, ठीक है, तो तीन गुने चार बारह दूनी, तीन गुने चार बारह, बारह दूनी चौबीस, और हाथ में एक था, चार का स्क्वायर सोलह का छह हाथ में रहा एक, तीन चक बारह, बारह दूनी चौबीस, एक पच्चीस। अभी हाथ में पैचा कितना, दो। अब इसका स्क्वायर करना होता है, तीन का स्क्वायर नौ, नौ दो ग्यारह, वन वन फाइव सिक्स। आप करके देख लीजिए, गलती बिल्कुल भी नहीं होगा। अभी नौ सौ निन्यानवे तक चलेंगे, अभी तो सौ के अंदर ही हैं हम लोग। इतना आपके समझ में आ रहा है? से यस या नो में जवाब दीजिए सभी विद्यार्थी। अब आप सीख चुके हैं, अब हमें यहाँ डायरेक्ट करने की जरूरत है। पहले इसका स्क्वायर, छः का स्क्वायर छत्तीस के छः, हाथ में रह गया तीन। अब तीनों को गुना, छः पच्चीस तीस, तीस दूनी साठ, पाँच चक तीस, तीस दूनी साठ, और हाथ में तीन था, पाँच चक तीस, तीस दूनी साठ, और हाथ में तीन है, साठ तीन तिरसठ। अभी हाथ में छः याद रखिएगा। और अब इसका स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और हाथ में छः था, पच्चीस छः इकतीस सौ छत्तीस। आप छप्पन गुणे छप्पन करके देख लीजिए, छः का स्क्वायर छत्तीस के छः, हाथ में रहा तीन, छः पच्चीस तीस दूनी साठ तीन तिरसठ, हाथ में रहा छः, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस छः इकतीस। आइए पहले इसका स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, हाथ में कुछ नहीं, सत्ती इक्कीस, इक्कीस दूनी बयालीस, तीन का स्क्वायर नौ, हाथ में कुछ नहीं, सत्ती इक्कीस, इक्कीस दूनी बयालीस के दो, हाथ में रह गया भाई चार, और सात का स्क्वायर उनचास, उनचास चार तिरपन, फाइव थ्री टू नाइन। हाँ ये बात आप याद रखिएगा, वन टाइम वन डिजिट, एक बार में एक ही अंक का प्रयोग किया जा सकता है। अगर आप दो अंक का कर देते हैं तो समझिएगा कि वो गड़बड़ हो गया, गलत हो गया वहां से। आइए कुछ और सीखते हैं। मान लीजिए कि सिक्सटी फोर का स्क्वायर करना हो, मान लीजिए एटी एटी थ्री का स्क्वायर करना हो, मान लीजिए नाइन्टी सिक्स का स्क्वायर करना हो, मान लीजिए सेवेंटी फाइव का स्क्वायर। देखिए ये जो सेवेंटी फाइव है ये स्टेप वन में आया कि जिस संख्या के अंत में पाँच हो, तो आप इसको दोनों तरीके से वो वाला भी नियम लगा सकते हैं और जो अभी नियम बता रहे हैं वो वाला, दोनों में से कोई भी नियम आप लगा सकते हैं, काम बनेगा आपका, ठीक है जी। मान लीजिए एटी सेवन का स्क्वायर करना हो, चलिए इतना तो बहुत है हमारे सीखने के लिए, अगर इतना सीख गए तो समझिए काम बन गया। तो पहले क्या करना है डियर, पहले हमें इस संख्या का स्क्वायर करना है। चार का स्क्वायर सोलह, सोलह के छः हाथ में एक, वो ध्यान रहना चाहिए क्योंकि वन टाइम वन डिजिट है। चार का स्क्वायर सोलह, सोलह का छः हाथ में रह गया एक, और छः चक चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस और हाथ में एक था, अड़तालीस एक उनचास, उनचास के नौ हाथ में रह गया चार, और छः का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस चार चालीस, यानी चौसठ का वर्ग करोगे तो फोर जीरो नाइन सिक्स होगा। ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तीन का आई एटी थ्री में करना है, तीन का स्क्वायर नौ, हाथ में कुछ नहीं क्योंकि दस के बाद रहेगा, आठ तिया चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस के आठ, हाथ में रह गया चार, तीन का स्क्वायर नौ, हाथ में कुछ नहीं, आठ तिया चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस के आठ, हाथ में रह गया चार, और आठ का स्क्वायर चौसठ, चौसठ चार अड़सठ, सिक्स एट एट नाइन। बात एकदम खत्म। यहाँ देखिए सबको आ रहा है ना समझ में, एक वीडियो में वो सारे कॉन्सेप्ट हम क्लियर कर देंगे स्क्वायर वाले। छह की बात करें तो छह का स्क्वायर छत्तीस, छह का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में रह गया तीन और नौ। देखिए अगर वैसे तो मिस्टेक नहीं हुआ, लेकिन रियर केस में अगर कुछ मिस्टेक हो जाए तो आप उतना परेशान मत होना, ठीक है। छह का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में रह गया तीन, ठीक है, और नौ छक चौवन, नौ छक चौवन, चौवन दूनी एक सौ आठ और हाथ में तीन था, एक सौ ग्यारह हो जाएगा, आठ तीन एक सौ ग्यारह का एक, अभी हाथ में ग्यारह बच गया, हाथ में कितना इलेवन बच गया, और नौ का स्क्वायर इक्यासी, अब इसका करेंगे ना स्क्वायर, देखिए फिर से छह का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में बचे तीन, ठीक है, और नौ छक चौवन, चौवन दूनी एक सौ आठ और हाथ में तीन था, आठ और एक ग्यारह, एक सौ ग्यारह का सिर्फ एक लिखेंगे, हाथ में ग्यारह बच गया, और नौ का स्क्वायर इक्यासी, इक्यासी ग्यारह जो होता है वो बिरानवे होता है, इक्यासी एक बिरासी, हाँ बिल्कुल सही है, हाँ बिल्कुल सही। अब देखिए इसको आप ऐसे भी बना सकते हैं कि पाँच का स्क्वायर पच्चीस और सात के आगे आठ होता है, सत्ती अठी छप्पन, ये शॉर्टकट है। लेकिन आप चाहें कि नहीं सर ये वाला, तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस के पाँच, हाथ में रह गया दो, और सात पच्चे पैंतीस, पैंतीस दूनी सत्तर, सात पच्चे पैंतीस, पैंतीस दूनी सत्तर, सत्तर दो बहत्तर, हाथ में रह गया सात, सात सत्तर उनचास और उनचास सात छप्पन, ठीक है, पच्चीस छप्पन, छप्पन पच्चीस, सॉरी सात, मतलब दोनों तरीके से बना सकते हैं। अब इसका करिए, सात का स्क्वायर उनचास के नौ, हाथ में रह गया चार, सात का स्क्वायर उनचास के नौ, हाथ में चार रह गया, अठी सती छप्पन और छप्पन दूनी, क्योंकि अठी सती छप्पन छप्पन, क्योंकि तीनों गुना होगा ना, तीनों गुना होगा, तो अठी सती छप्पन छप्पन दूनी एक सौ बारह और बारह और चार हाथ में था, एक सौ बारह चार सोलह, सोलह का छः, एक सौ सोलह का छः, क्योंकि एक सौ सोलह ऐसे लिखते हैं, तो ये छः ले लिया तो हाथ में भी ग्यारह बच गया, और आठ का स्क्वायर चौंसठ, चौंसठ ग्यारह होता है पचहत्तर। बताइए अब आपको लगता है कि आपसे दो अंक वाली अगर कोई भी संख्या का वर्ग निकालना हो तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत है? बिल्कुल भी नहीं है। अब दो अंक वाला सीख चुके हैं, देखिए हम कितना कॉन्सेप्ट्स आपको सिखा चुके हैं कि जब अंत में पाँच हो, जब अंत में शून्य हो, और कोई भी दो अंक की संख्या मैंने आसान से आसान उठाया और कठिन से कठिन सतासी, छियानवे, तिरासी, कठिन से कठिन भी उठाया, ताकि आपको ये फील ना हो कि सर आपने आसान वाले बता दिए, कठिन वाले नहीं बनाए। चलिए अब आइए स्टेप फोर में आइए, स्टेप फोर में आइए, ठीक है। स्टेप फोर में लिखिएगा कि तीन अंक वाली संख्या, मतलब कोई भी तीन अंक वाली संख्या जो आपसे सौ से शुरू होगी, ठीक है, सौ से शुरू होगी और नौ सौ निन्यानवे तक जाकर रुकेगी। और इसी की तो तलाश थी, यही चीज तो हमें सीखना है मेन रूप से कि भाई तीन अंक वाली संख्याएं अगर आ जाए, जैसे एक सौ पैंतीस आ जाए, दो सौ पाँच आ जाए, तीन सौ पंद्रह आ जाए, चार सौ बहत्तर, ऐसा कुछ भी जो आपके हित की बात हो कि सर स्टेप फोर, जब तीन अंक वाली कोई भी संख्या हो जो सौ से नौ सौ निन्यानवे के बीच में हो, अगर उनका वर्ग करना है, पेन पेपर उठाने का मन नहीं है, चाहते हैं कि एकदम यूं धाए धाए चुटकियों में सॉल्व हो जाए, हो जाएगा बिल्कुल। जैसे एक सवाल हम लेते हैं टू जीरो, अब छोटे छोटे देखिए एक एक कर करके हम सॉल्व करेंगे। पहले दो सौ पाँच का स्क्वायर, पहले ये सीखिए, ठीक है, दो सौ पाँच का, क्योंकि अब बहुत सारा लिख देंगे तो सिखाना भी तो है। दो सौ पाँच का, अब यह है तीन अंक की संख्या जी। अब इसको आपको समय नहीं देना है, इसको क्या करिए ना कि ये दोनों हमेशा साथ रहेगा ट्रिक के हिसाब से, और ये बेचारा अकेले रहता है। उसके बाद यहाँ पर तीन स्टेप बनता है और हम यहाँ लिखेंगे तीन, आ, तीन पार्ट में डिवाइड किया हमने, ठीक है। और यहाँ अब लिखेंगे वन टाइम, पीछे क्या लिखा था हमने वन डिजिट, यहाँ लिखेंगे टू डिजिट, मतलब एक बार में आप दो अंक का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि तीन अंक की संख्या है, संख्याएं बड़ी हो रही है, वन डिजिट से काम नहीं चलेगा। तो ये नियम है, पिछले में हमने वन टाइम वन डिजिट बोला था, अब हम कह रहे हैं वन टाइम टू डिजिट, मतलब एक बार में आप दो अंक का प्रयोग कर सकते हैं। तो देखिए, और हाँ ये दोनों हमेशा साथ रहेगा और ये जीरो फाइव बना कर देगा। अगर ये एक और पाँच रहता तो एक पाँच नहीं पंद्रह बना कर देता। तो आपको करना क्या है, एकदम सिंपल समझिए, वर्ग निकालना है। पहले क्या करिए, पाँच का स्क्वायर करिए, क्योंकि जीरो पाँच तो पाँच ही हुआ ना, और यहाँ लिखिए पाँच का स्क्वायर पच्चीस, वन टाइम टू डिजिट, तो टू ही डिजिट तो है, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या करिए, फिर से वही रूल, तीनों को गुणा करिए। जो जो स्टेप वन और स्टेप टू में, खास करके जो स्टेप थ्री में हम किए, वही चीज स्टेप फोर में थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया है। वन टाइम वन डिजिट था, यहाँ वन टाइम टू डिजिट हो गया। तो पांच ये दोनों एक साथ रहेगा, ये अकेले रहेगा। पांच का स्क्वायर पच्चीस, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या करिए, ये पांच लीजिए और ये दो लीजिए और ये दो लीजिए, तीनों को आपस में गुणा करिए। मतलब पहला में इसका स्क्वायर, फिर तीनों का गुणा, तो ये पांच हुआ, पांच दूनी दस और दस दूनी बीस। क्या किए, पांच दूनी दस और दस दूनी बीस, तो बीस लिखे। और अंत में यही बच गया ना, इसका स्क्वायर कर लीजिए। तो दो का स्क्वायर चार है, तो जीरो चार भी लिख सकते हैं, और आगे जीरो का वैसा कोई महत्व है नहीं, तो ये फोर टू जीरो टू फाइव। उम्मीद है कि जितना आपने सोचा होगा उससे कम समय में मैंने आपको सॉल्व करके दिया। क्या सही है? आगे में जीरो का कोई मोल नहीं है, अगर वही जीरो पीछे, क्योंकि हमें टू स्टेप फुलफिल करना है ना, इसके लिए दो स्टेप जरूरी नहीं, लेकिन बाकी सबके लिए दो स्टेप, क्योंकि ये आगे आ जाएगा ना जीरो। ठीक है, चलिए, उम्मीद है कि यहाँ तक समझ में आया होगा सबको। एक और मान लीजिए कि 308 का स्क्वायर करना, क्या करना हो, 308 का। ये तो समझ चुके हैं, मैं मिटा दूं, वन टाइम टू डिजिट, एक अंक से काम नहीं चलेगा, दो अंक की जरूरत पड़ेगी। तीन स्टेप बना भी सकते, नहीं भी बना सकते, बस ध्यान में रखना है। इतना याद रहे कि ये दोनों साथ में रहेगा। तो पहले जो साथ में उसका स्क्वायर करिए, आठ का स्क्वायर चौसठ, और दो ही अंक है, दो ही अंक की जरूरत भी है। फिर तीनों को गुना, आठ तिया चौबीस, ये आठ पूरा बनेगा, ठीक है, ये आठ पूरा रहेगा और ये तीन रहेगा, आठ तिया चौबीस या तीन अठी चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस। और फिर लास्ट में इसका स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, नौ को जीरो नौ लिख दीजिए या नौ लिखिए, नाइन फोर एट सिक्स फोर। उम्मीद है कि संतुष्टि भी मिल रही होगी आपको जिस जिस तरीके से मैं आपको सिखा रहा हूँ। आइए मान लीजिए कि 506 का स्क्वायर है। अच्छा, आपके मन में ये भी चल रहा है सर सब में जीरो लगा रहे हैं, धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा ना, एक बाई बढ़ा देंगे तो परेशान हो जाइएगा आप लोग। तीन स्टेप बना भी सकते हो, नहीं भी बना सकते हो। मान लीजिए हमने नहीं बनाया, नियम हमें पता हो ही चुका है कि पहले छः का स्क्वायर करना, जीरो छः, छः का स्क्वायर होता है भाई छत्तीस, तो हमने छत्तीस लिख दिया। और टू डिजिट चाहिए, टू डिजिट है। फिर छः और पाँच को गुना करेंगे, छः पच्चीस तीस, तीस दूनी साठ, टू डिजिट चाहिए था, टू डिजिट है। फिर लास्ट में इसका स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर। स्पीड देखो और क्वालिटी देखो, क्या बेहतर तरीके से समझा रहे हैं हम आपको, एकदम जैसे गणित मक्खन होता है वैसे, ठीक है। अब देखिए, अभी आप कह रहे थे सर थोड़ा सा जीरो वाला काम हटा दीजिए, बिल्कुल हटा देते हैं। ती दो सौ या फिर तीन सौ बारह का स्क्वायर लेते हैं। आइए तीन सौ बारह का स्क्वायर, लेकिन थोड़ा सा लेवल यहाँ पे बढ़ जाता है, थोड़ी सी परेशानी आपको यहाँ पे बढ़ जाएगी, ठीक है, लेकिन बना देंगे हम, थोड़ा सा आपको अच्छे से सीखने की जरूरत है यहाँ पे। अब तीन सौ बारह है तो ये दोनों साथ में रहेगा, ये अकेले रहेगा। हमने बोला था तीन स्टेप है, इस बार बना लेते हैं क्योंकि सिखाना भी तो है। पहले बारह का स्क्वायर, तो बारह का स्क्वायर एक सौ होता है। और हमने अभी अभी थोड़ी देर पहले लिखा था वन टाइम टू डिजिट, मतलब एक बार में आप दो ही अंक का प्रयोग कर सकते हो, कोई बात नहीं भाई। और हमने ये भी बोला था ये दोनों साथ में रहेंगे और साथ में एक और दो नहीं बनाएगा, एक पर दो बारह बनाएगा, तो ये दिख रहा है बारह, तो बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस करेंगे तो एक सौ चौवालीस का सिर्फ चौवालीस लिखना है, हाथ में एक हो गया। बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस का चौवालीस, हाथ में एक हो गया। उसके बाद तीनों को गुणा, हाथ में एक याद रखिएगा, बारह तीन छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर और हाथ में एक था तिहत्तर। कैसे किए? बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस, क्योंकि हम तीन स्टेप लिख नहीं सकते इसलिए चौवालीस ही लिखे, हाथ में एक पैचा रहा। बारह तीन छत्तीस, ऐसा नहीं कि तीन गुने एक गुने दो ना, अब ये बारह है क्योंकि ये दोनों साथ में है, तो ये बारह हुआ और ये तीन हुआ, बारह तीन छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर और हाथ में एक था तिहत्तर, पूरा लिख लिए। और तीन का स्क्वायर नौ है तो जीरो नौ लिखो या फिर नौ लिखो, nine seven three four four, आप करके देख लो, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। आ जाओ, ठीक है ना। अभी आइए आठ सौ नौ का स्क्वायर, कहे तो कोई भी संख्या को यूज कर सकते हैं, ये दोनों साथ में रहेगा, ये अकेले, और वैसा कुछ जरूरत नहीं, डायरेक्ट नौ का स्क्वायर, पहले इसका स्क्वायर करेंगे इन दोनों का, तो नौ का स्क्वायर होगा, नौ का स्क्वायर होगा इक्यासी, तो हमने यहाँ पे इक्यासी लिख डाला, कोई दिक्कत। अब तीनों को गुणा करेंगे, नौ अठी बहत्तर, बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस, हाथ में तो कुछ नहीं क्योंकि इक्यासी का पूरा इक्यासी लिखा गया, नौ अठी बहत्तर, नौ अठी बहत्तर, बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस, नौ अठी बहत्तर, बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस, और यहाँ पर two one time two digit और एक सौ चौवालीस थ्री डिजिट है, तो वन फोर फोर लिखने की बजाय हम सिर्फ क्या लिखेंगे यहाँ पर, फोर फोर लिखेंगे और एक जो है वो हमारा पैचा हो जाएगा, बाकी रह जाएगा। अब इसका स्क्वायर, आठ का स्क्वायर चौंसठ और हाथ में एक था, पैंसठ चौवालीस इक्यासी। अभी मान लीजिए कि अगर कहीं पर रहे नौ सौ सात का स्क्वायर, ठीक है, वो हर तरीके का सवाल करा देना है हमें आज। नाइन जीरो सेवन, नौ सौ सात का स्क्वायर, ये दोनों साथ में और ये अकेले, तो सात का स्क्वायर उनचास, क्योंकि जीरो सात है तो सात का स्क्वायर उनचास, हाथ में कुछ नहीं। नौ सती तिरसठ, तिरसठ दूनी एक सौ छब्बीस, सतनामा तिरसठ, क्योंकि ये ये अब साथ में हो गया तो जीरो नौ हो गया। नौ सती तिरसठ, तिरसठ दूनी एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस का छब्बीस, हाथ में एक रह गया, और नौ का स्क्वायर इक्यासी और हाथ में एक था, इक्यासी और एक बिरा। उम्मीद है कि इस वीडियो के माध्यम से वो जो आपको आपकी नीड थी स्क्वायर वाली और जो ट्रिक मैंने आपको बताया है वो बहुत बेहतरीन रहा होगा। Video like, share, channel subscribe, नीचे Telegram का Link है, हमारा Facebook PAGE भी नीचे है, इंस्टाग्राम भी है, आप हमारे साथ जुड़िए सोशल मीडिया पे ताकि हम आपकी पूरी पूरी मदद कर सकें और आपका जो भी दिक्कत है वो आप मेरे साथ शेयर करें। ओके, बाय बाय, मिलते हैं एक और बहुत ही धाकड़ वीडियो के साथ बहुत जल्द।